नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के खास शो चुनावी चौसर में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। फर्स्ट फेज का चुनाव हो चुका है, चारों सीटों पर वोट पड़ चुके हैं और जैसा कि उम्मीद जताया जा रहा था कि सुबह के मुकाबले शाम तक वोट परसेंटेज बढ़ेंगे, हुआ कुछ ऐसा भी है, लेकिन ऐसा है कि 2019 के कंपैरिजन इस बार कम वोट पड़े हैं। साथ ही आपको बता दें कि चार सीटों पर कुल 38 प्रत्याशी थे जिनके भाग का फैसला अब तय हो चुका है और ऑलमोस्ट यह माना भी जा रहा है कि सारे सीटों से कौन आगे चल रहा है और किसका किस्मत चमकने वाला है, यह सारी चीज़ अब तय हो चुकी है। तो आइए इन्हीं मुद्दों पर बातचीत करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है senior journalist Saroj Singh ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
सर, अब वोट पड़ चुके हैं और अब कहीं ना कहीं प्रत्याशियों के मन में यह उम्मीद जगी होगी कि अब हम जीत रहे हैं या लोगों को लग रहा होगा कि हार रहे हैं, तो क्या लगता है कि ओवरऑल अगर चारों सीटों की बात करें तो क्या लगता है कि कौन सा गठबंधन आगे निकल रहा है?
देखिए, अभी तो मतदान खत्म हुआ है, जब ये प्रोग्राम हम लोग कर रहे हैं अभी मतदान खत्म हुआ है, निश्चित तौर पर परसेंटेज कुछ बढ़ा है, लेकिन ये मानिए कि पूरे देश की अगर तुलना करिए आप आत्मजा जी, तो सबसे कम मतदान अभी तक जो आंकड़े हैं, अभी तो चुनाव आयोग इसकी ऑफिशियल आंकड़ा देगा, लेकिन मतदान कम हुआ है। आपने खुद बताया कि 19 में लगभग 70 फीसदी मतदान हुआ था इन चारों सीटों पर, लेकिन इस बार जो है संख्या परसेंटेज कम है। अभी फाइनल आंकड़े का हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी बात हुई है, अच्छी बात हुई है कि कोई भी ऐसी घटना नहीं हुई है जिससे बिहार बदनाम हो जाता है। शांतिपूर्ण तरीके से हुआ है। नक्सली इलाके में मतदान था, कोई नक्सली घटना अभी तक खबर नहीं आई है। शांतिपूर्वक मतदान हुआ है और निष्पक्षता से मतदान हुआ है। ये चुनाव आयोग इसके लिए बधाई के पात्र हैं। परसेंटेज ज़रूर कम हुआ है, सभी के प्रोग्राम में भी हम लोग कह रहे थे कि गर्मी का असर है, लेकिन इसके बावजूद जो है जितनी होनी चाहिए वोटिंग उतनी नहीं हुई। इसके अलग अलग कारण है, पिछले प्रोग्राम में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं।
सर, अब सवाल यह है कि चारों सीटों पर कौन सा गठबंधन मजबूती के साथ आगे बढ़ेगा?
देखिए, इसमें तो सीट दर सीट आपको चलना पड़ेगा। आप शुरुआत किस सीट से करना चाहते हैं आप खुद बताएं, हम उसी सीट से आगे बढ़ते हैं।
जमुई से शुरुआत करते हैं।
जमुई से शुरुआत करते हैं। तो जमुई जो सीट थी, हॉट सीट थी chirag paswan को लेकर, और वहाँ भी मतदान कम हुआ है और मतदान कम होने का असर एनडीए पर पड़ा है, इसमें कोई दो मत नहीं है। लेकिन जो ये बात कही जा रही थी कि मुकाबले में क्या Archana Ravidas neck to neck आ जाएंगी या फिर उससे आगे निकल जाएगी, ये जो सवाल जमुई में पूछा जा रहा था, तो इसका जवाब ये है कि मुकाबला वहाँ बहुत कांटे का हुआ है। मुकाबला बहुत कांटे का हुआ है। वो जो वीडियो वायरल हुआ उसका असर पड़ा है, उसका फ़ायदा chirag paswan के कैंडिडेट को मिला है वहाँ पर। लेकिन अर्चना रविदास बहुत मजबूती से वहाँ चुनाव लड़ी है और नतीजा ये अब आज के तारीख में आप ये नहीं कह सकते हैं कि नतीजा वहाँ का क्या होगा, लेकिन जिस तरह की वोटिंग हुई है, जो खबरें अभी आ रही है क्षेत्र से, उसमें नो डाउट कि कुछ एज arun bharti का लगता है, लेकिन जब रिमोट इलाके से अभी ईवीएम आएगा, वहाँ की खबरें आएगी, क्या हुआ नहीं हुआ। देखिए बड़ा लोकसभा क्षेत्र है, अभी तारापुर से भी खबरें आनी है, सिकंदरा से भी आनी है, शेखपुरा से आनी है। जब सब जगह के ईवीएम सब आ जाएंगे, वहाँ से खबरें आने लगेगी, तब ये हम आकलन लगाने की स्थिति में होंगे कि जीत कौन रहा है और कौन कितने वोट से पिछड़ रहा है। अभी जब हम आपसे बात कर रहे हैं शाम के पाँच बजे, स्थिति यही है कि बहुत ही कांटे का मुकाबला जमुई में हुआ और अर्चना रविदास जो है बहुत मजबूती से वहाँ चुनाव लड़ी।
सर, यह खबर तो पहले से भी चल रही थी कि अर्चना रविदास काफ़ी मजबूती से आगे चल रही है, लेकिन जिस तरह से चुनाव के ठीक एक दो दिन पहले उनकी पर्सनल फोटोज और वीडियोज वायरल हो गई, तो क्या लगता है कि इसका असर चुनाव पे देखने को मिला?
देखिए, असर तो होता है, दोनों तरफ से असर होता है। जिस तरह से chirag paswan के फैमिली को अपशब्द कहा गया, उसका असर पड़ा। उसी तरह अर्चना रविदास के पर्सनल वीडियोज़ को, पर्सनल लाइफ के वीडियोज़ को जिस तरह से वायरल किया गया, तो उनके वोटरों के भी मैसेज गया कि भाई जमुई की बेटी का लोग अपमान कर रहे हैं, नहीं होना चाहिए, और अगर अपमान हुआ है तो भाजपा के लोग इसकी निंदा क्यों नहीं कर रहे हैं, chirag paswan इसकी निंदा क्यों नहीं कर रहे हैं। अगर एक वीडियो पर आपको आपत्ति है तो दूसरे वीडियो पर भी आपको आपत्ति होनी चाहिए। तो दोनों तरफ से हुआ है, होना नहीं चाहिए, दोनों चीज़ें गलत है, एकदम इसकी निंदा होनी चाहिए। लेकिन ज़्यादा फ़ायदा लगता है chirag paswan इसका उठा ले गए।
सर, गया सीट की बात करें तो गया को लेकर एक ब्रांड मोदी फैक्टर के अलावा सारे जितने भी एस्पेक्ट जाते हैं, जितने पहलू हैं, वो यही जा रहे हैं कि kumar sarvjit को ज़्यादा वोट पड़े हैं। पूरे दिन भर की खबरों की माने तो क्या लगता है कि वहाँ से किसको ज़्यादा वोट पड़े हैं और वहाँ से कौन जीत रहा है चुनाव?
देखिए, कुछ मिसमैनेजमेंट रहा है। गया से जो खबरें हैं वो यही है कि मिसमैनेजमेंट रहा है jitaram manjhi के तरफ से। जितना वोट था उस वोट को वो बूथ तक नहीं ले जा पाए। शाम के पाँच बजे जो खबरें आ रही है गया की, वो यही है कि jitaram manjhi अपने वोट को समेट नहीं पाए उस हिसाब से। वो वोट जो है समेटना चाहिए था उनको, वो वोट नहीं समेटाया। दूसरी तरफ जो paswan voter है, paswan voter sarvjit के साथ था पहले भी और आज के तारीख में भी जो मैक्सिमम पासवान का वोट है वो sarvjit के हिस्से में गया। लेकिन आप जिस वीडियो की बात कर रही थी उस वीडियो का असर गया में भी देखा गया और वो जो कटा है sarvjit का वोट वो गया है मांझी जी के पक्ष में, ये कहना पड़ेगा आपको, खबरें ऐसी ही है। तो असर तो पड़ा है उस वीडियो का, लेकिन sarvjit भी पासवान का जो वोट उनको मिलना था, हमको लगता है कमोबेश वो वोट लाने में सफल रहे, इसीलिए वहाँ पर jitaram manjhi का मिसमैनेजमेंट और पासवान वोट की गोलबंदी सर्वजीत को इस मुकाबले को एकदम नेक टू नेक कर रही गया की।
सर, इस बात को मान लिया जाए कि वहां से kumar sarvjit जो है वही चुनाव जीत रहे हैं?
देखिए, अभी हमने आपसे थोड़ी देर पहले कहा कि अभी मतदान तुरंत अभी ख़त्म हुआ है। अभी जब सब जगह से रिपोर्ट आएगी, ईवीएम आएगा, लोगों का फीडबैक मिलेगा, तब आप किसी नतीजे पर पहुंच सकते हैं। अभी पाँच बजे ये कहना मुश्किल है कि फलां उम्मीदवार जीत रहा है। अभी हम यही बता सकते हैं कि उस इस जो समय था मतदान का, उस दरमियान हुआ क्या, उसका गणना, उसका आकलन अभी चल रहा है। अभी जो इस बीच में हुआ कि मिसमैनेजमेंट देखा गया jitaram manjhi के सीट पर, पासवान वोट की गोलबंदी देखी गई सर्वजीत के साथ, ये सारी चीज़ें जो आँख के सामने घटी है, जो रिपोर्टर वहाँ से रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल वोट परसेंटेज चूँकि कम हुआ है तो स्वाभाविक है कि नुकसान एनडीए को हुआ है। लेकिन कितना नुकसान हुआ है और कितना फ़ायदा मिला है तेजस्वी यादव के कैंडिडेट को, ये अभी पता चलेगा। कल तक सारी चीज़ें और साफ हो जाएगी। लेकिन वहाँ भी एकदम कांटे का मुकाबला है। jitaram manjhi भी जीत सकते हैं और सर्वजीत जी भी जीत सकते हैं, कोई भी जीत सकता है। बहुत ही कड़ा मुकाबला गया में भी है, जमुई की तरह वहाँ भी neck to neck fight.
Sir, Jamui के बाद औरंगाबाद पर सबसे ज़्यादा मतदान हुए हैं, अगर परसेंटेज को देखें तो दूसरे नंबर पे औरंगाबाद में मतदान पड़े हैं। क्या लगता है कि वहाँ की स्थिति क्या है, वहाँ से कौन सा गठबंधन आगे जा रहा है?
औरंगाबाद को तो जो लेकर खबर है कि औरंगाबाद में जो सुशील सिंह हैं वो तमाम एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद जो है उनका अपर एज है वहाँ पर सुशील सिंह का। जो पिछड़े हैं abhay kushwaha, वो कुश, कुशवाहा वोटरों में जितनी गोलबंदी होनी चाहिए थी सवेरे जिसकी हम लोग चर्चा कर रहे थे, उस गोलबंदी में थोड़ी कमी उनको दिखती है। लेकिन जो एनडीए का मैनेजमेंट था वहाँ पे, वो मैनेजमेंट बहुत प्रॉपर था। एंटी इनकम्बेंसी सुशील सिंह के रहने के बावजूद भी वहाँ पे उनको मोदी फैक्टर का बहुत फ़ायदा मिला है। और जिस तरह से कैंपेन हुआ वहाँ एनडीए का, बड़े-बड़े नेता आए, इसका प्रभाव वहाँ पर पड़ा है और सबसे बड़ा प्रभाव तो नरेंद्र मोदी का ही पड़ा है। और इसको लेके जो सुशील सिंह है वो उसका अपर एज अभी की तारीख में लग रहा है। बाकी और खबरों का इंतजार।
सर, क्या लगता है कि राजपूत ही हमेशा वहां से जीतते आए हैं, तो इस बार भी चित्तौड़गढ़ बच पाएगा और कोई राजपूत ही वहां से बनेंगे सांसद?
हाँ, सुशील सिंह चूँकि उसी बिरादरी के, अभी तक देखिए, अभी तक आत्मजा जी जो खबर है उसमें लगता है कि चित्तौड़गढ़ का किला बचा हुआ है, लेकिन अभी और खबरों का हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन अभी पाँच बजे जब हम आपसे बात कर रहे हैं, अभी तो लगता है कि उस किले में कोई दरार नहीं है।
सर, नवादा को लेकर जैसा कि पहले, इससे पहले जो हमने खबर की थी उसमें आप ही ने बताया कि त्रिकोणीय लड़ाई थी, तो अब क्या लगता है कि जब पूरा वोट पड़ चुका है और अब मतदान खत्म हो गया है, तो क्या अब तक क्लैरिटी मिल पाई है कि किन दो लोगों में लड़ाई हो रही है या फिर अभी भी वैसी ही स्थिति है?
नहीं, अब नवादा की तस्वीर एकदम साफ हो चुकी है। नवादा की तस्वीर एकदम साफ हो चुकी है, वहाँ कोई कन्फ्यूजन वाली स्थिति नहीं है। क्योंकि जब से मतदान वहाँ शुरू हुआ और अभी जब ख़त्म हुआ है, वही ट्रेंड चल रहा है। वोट टेंपू छाप यानी विनोद यादव को भी मिला है, वोट shravan kushwaha को भी मिला है और विवेक ठाकुर को तो अपना वोट मिला ही मिला, क्योंकि वहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कि एक तरफा कोई चुनाव हो गया। तो चूंकि वोट कटा है, यादवों का वोट कटा है, मुसलमानों का वोट कटा है, दूसरे वर्ग का वोट कटा है, तो वोटों का बंटवारा हुआ है और इसका फ़ायदा जो है विवेक ठाकुर को मिला है। अगर चारों सीट में आत्मजा जी किसी एक सीट पर आप हमसे पूछिएगा कि एनडीए की कौन सीट निकल रही है, तो नवादा सीट में हमको कहने में कोई हिचक नहीं है कि वो सीट विवेक ठाकुर, भाजपा, वहाँ एक बार फिर से कमल, जो अमित शाह ने कहा था कि नवादा में कमल खिलाना है, तो हमारे पास जो खबर है उससे यही लगता है कि नवादा में कमल खिलता हुआ दिख रहा है।
तो सर, क्या यह मान लिया जाए कि गया को छोड़कर बाकी तीनों सीट जो है औरंगाबाद, जमुई और नवादा, यहाँ से भाजपा ही आगे निकल रही है, एनडीए के कैंडिडेट ही आगे निकल रहे हैं?
नहीं नहीं, हमने ये नहीं कहा, हमने कहा कि नवादा की तस्वीर एकदम साफ हो गई है। arun bharti जमुई में थोड़ा सा एज लिए हुए अभी दिख रहे हैं, अभी वहाँ से और खबरें अभी आनी है। गया में नेक टू नेक फाइट चल रहा है, औरंगाबाद में सुशील सिंह को थोड़ा एज अभी दिख रहा है। मेरा आकलन ये है, इस पर हम लोग कल फिर चर्चा करेंगे जब सारी रिपोर्टें आ जाएगी, लेकिन पाँच बजे जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो तस्वीर इसी तरह की कुछ है वहाँ पे।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत धन्यवाद।
तो देखिए, चारों सीटों पर वोट पड़ चुके हैं। अगर सुबह के मुकाबले देखा जाए तो अभी चारों सीटों पर मतदान की परसेंटेज जो है वो बढ़ चुके हैं, लेकिन लड़ाई जो है वह कांटे की है। किसी सीट पर भी कह पाना यह मुश्किल है कि कहां से किस पार्टी के उम्मीदवार जीतेंगे या किस गठबंधन के उम्मीदवार जीतेंगे। लेकिन जैसा कि सर ने बताया कि कहां से किसको बढ़त मिल रही है और किसके जीतने की संभावना है, अभी की स्थिति वही है। बाकी इस पर अपडेट्स हम आपको कल बताएंगे। लेकिन आपको क्या लगता है कि कौन सी सीट पर किसकी स्थिति मजबूत है, आप कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।